इस फ़िल्म की शुरुआत में हम रिडिक नाम के एक आदमी को देखते हैं। वह एक बंजर ग्रह पर फंस गया था। उनका एक पैर भी काफ़ी जख्मी हो गया था, इसलिए वह इधर उधर घूम रहा था। यहाँ भेड़िए जैसे दिखने वाले खतरनाक एलियंस रहते थे। वे अचानक रिडिक पर हमला करना शुरू कर देते हैं। वे सभी रिडिक्स की ओर भाग रहे थे। वह अपनी जान बचाने के लिए पानी के गड्ढे में छिप जाता है। वह अपनी साँसें रोके हुए था। वह उनके जाने का इंतज़ार कर रहा था। जब वे चले जाते हैं तो वह पानी से बाहर आता है। अचानक भेड़ियों में से एक ने उस पर हमला कर दिया, जो वहाँ था। अपनी जान बचाने के लिए रिडिक ने धातु का एक टुकड़ा दूर फेंक दिया। भेड़िया उसे लेने के लिए उसकी ओर दौड़ता है। उसके बाद रिडिक एक गुफा में जाता है, जहाँ वह थोड़ा आराम करता है और अपनी चोट के बारे में सोचता है। अब वह क्या करे? उसी गुफा में एक तालाब भी था, जहाँ फिर वही भेड़िया आ गया था। भेड़िया वहाँ पानी पीने आया था। उसी तालाब में कई खतरनाक जहरीले जीव भी थे, जो सांप की तरह दिखते थे। वे वहाँ भेड़िए को मार देते हैं। रिडिक भी वहीं छुपकर ये सब देख रहा था। आगे के रास्ते पर जाने के लिए उन्हें भी इस तालाब को पार करना पड़ता था। तभी वह वहाँ से चुपचाप जाने लगा तो पानी में रहने वाले जीव ने उसे देख लिया। वह उसे मारने लगता है। वह उस खतरनाक जीव से अपनी जान बचाने के लिए पत्थरों के बीच छिप गया। और यहाँ से हमें रिडिक की कहानी पता चलती है कि वह इस ग्रह पर कैसे आया। रिडिक अपने ही ग्रह पर, जहाँ वह स्थान है, रहता था। उसने अपने ग्रह पर वहाँ के राजा को मार डाला। बदले में उसे वहाँ का राजा बना दिया गया। लेकिन राजा बनने के बाद भी रिदिक बहुत चिंतित रहते थे, क्योंकि उनके जीवन में कई लोग दुश्मन थे, जो उसे मारकर स्वयं राजा बनना चाहते थे, क्योंकि वहाँ का नियम था कि जो राजा को मारेगा, वही राजा बनाया जाएगा। और यही कारण था कि उनकी जान हमेशा खतरे में रहती थी। एक दिन उसके साथ रहने वाली महिला ने भी उसे मारने की कोशिश की, लेकिन वह बहुत चतुर था। उसने उसे पकड़ लिया और मार डाला। रिडिक को पता चल गया था कि इन सब के पीछे वकू नाम का एक शख्स है, क्योंकि वह रिदिक की जगह राजा बनना चाहता था। वह उसके साथ एक सौदा करता है। वह कहता है कि यदि तुम मुझे फुरिया ग्रह नामक स्थान का रास्ता बता दो तो मैं तुम्हें यहाँ अपने स्थान का राजा बना दूँगा। दरअसल, उस जगह का नक्शा खत्म हो चुका था, लेकिन अब केवल वकू को ही अपना रास्ता पता था। वह रिडिक की बातों से सहमत हो जाता है और रिडिक को अपने खास लोगों के साथ फ्यूरिया प्लेनेट भेज देता है। लेकिन जब वह वहाँ पहुँचता है तो उसे कुछ देर बाद पता चलता है कि यह फ्यूरिया ग्रह नहीं बल्कि एक बंजर ग्रह है और यहाँ किसी भी इंसान का नामो निशान नहीं है। वह समझ गया कि यह तो वाकू का जाल है। उसने रिडिक को मारने के लिए अपने साथियों को यहाँ भेजा था। सभी साथी उस पर हमला कर देते हैं। वह उनसे मारपीट भी कर रहा था और लड़ते लड़ते वह पहाड़ से नीचे गिर जाता है। अब वाकू के सभी साथी सोचते हैं कि रिदिक मर चुका है। उसके बाद वे सभी उस ग्रह को छोड़ देते हैं। तो ये थी रिडिक की कहानी कि वह इस ग्रह पर कैसे आया। आइए अब रिडिक को देखें, जो अभी भी इस ग्रह पर था। वह तालाब से पानी पीता था और खाने के लिए मछलियाँ पकड़ता था। वह यहाँ रहना नहीं चाहता था, इसलिए उसे बढ़ते रहना पड़ा। उसने अपने साथ एक भेड़िए का बच्चा भी रखा, ताकि वह इसे पालकर अपना पालतू जानवर बना सके, जो उसके काम भी आए, क्योंकि उसे एक साथी की ज़रूरत थी। अब वह धीरे धीरे जहरीले जीवों का जहर अपने अंदर और उस भेड़िए में भी डाल देता है, ताकि वह इस जहर से प्रतिरक्षित हो सके। मतलब अगर जीव उस पर हमला कर दे तो उस पर इस जहर का कोई असर नहीं होता और उसके जानवरों पर कोई असर नहीं होता। अब रिडिक उसी तालाब के पास जाता है जहाँ जीव थे। वह एक एक करके सभी को मार डालता है और फिर अपने भेड़िए के साथ निकल जाता है। उसके बाद थोड़ी देर बाद हमें वह दृश्य दिखाई देता है, जहाँ रिडिक का भेड़िया बड़ा हो गया था। एक दिन उसका भेड़िया उसके लिए एक गेंद जैसा कुछ लेकर आता है। रिडिक को देखने के बाद उन्हें समझ आ गया कि यहाँ इंसान भी हैं।
जब वह उसी रास्ते पर आगे बढ़ता है तो उसे इंसानों द्वारा बनाया गया एक अंतरिक्ष स्टेशन दिखाई देता है। उसने अंदर जाकर देखा तो वहाँ कोई इंसान तो नहीं था, लेकिन उसे कुछ खाने को मिल गया। और इसके साथ ही उसे एक आर्टिकल मिलता है जिसमें रिडिक के बारे में लिखा था, जिसमें लिखा था कि जो भी रिदिक का कटा हुआ सिर लाएगा, उसे बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा। जिसके बाद वह अंतरिक्ष स्टेशन से बाहर आ जाता है। उसने देखा कि बाहर काले बादल थे, बारिश होने वाली थी, जो उसके लिए बुरी खबर थी। अब वह वापस अंदर आता है और अंतरिक्ष स्टेशन की मशीन चालू करता है और मशीन के माध्यम से खुद को स्कैन करता है। वह ब्रह्मांड के सभी ग्रहों को संदेश भेजता है कि वह यहाँ है ताकि सभी को पता चले कि रिडिक यहाँ है। क्योंकि वह जानता था कि अगर उसे इस ग्रह से बाहर जाना है तो मदद के लिए यहाँ किसी को बुलाना होगा। और उसे पता था कि ऐसा करने से वहाँ कोई न कोई ज़रूर आएगा। और ऐसा भी होता है कि थोड़ी देर बाद एक अंतरिक्ष यान वहाँ आ जाता है। इसमें कुछ लोग ऐसे थे जो रिदिक को ढूंढ रहे थे, लेकिन अच्छा नहीं हुआ यानी वे उसे बचाने नहीं बल्कि उसे मारने के लिए यहाँ आए थे। यहाँ आने के बाद अंतरिक्ष यान का लीडर अपने जहाज़ को बंद कर देता है और उसके चलने वाले पावर नोड्स को निकालकर एक तिजोरी में रख देता है और अपने साथियों को हिट पर नज़र रखने के लिए कहता है। रिदिक को पता था कि रिदिक बहुत चालाक है। अगर उसे ये नोड मिल जाए तो वह यहाँ से अंतरिक्ष यान लेकर भाग जाएगा और इन नोड्स की वजह से ही अंतरिक्ष यान चलता है, इसलिए उसने इसे छुपाया। जब वे अंतरिक्ष स्टेशन पर आते हैं, नेता के खास आदमियों में से एक ने वहाँ एक नोट पढ़ा, जिसमें लिखा था कि अगर तुम अपनी जान बचाना चाहते हो तो जहाज़ छोड़कर यहाँ से चले जाओ। उधर, उनके नेता ने जहाज़ पर एक लड़की को कैद कर रखा था। यहाँ नेता अपने साथियों से लड़की को आज़ाद करने के लिए कहता है। जब लड़की वहाँ से भागने लगती है तो नेता पीछे से लड़की पर गोली चलाकर उसकी हत्या कर देता है। रिदिक भी ये सब देख रहा था। नेता कहता है कि मैं रिदिक को जानता हूँ, तुम मुझे छिपकर देख रहे हो, तुम्हें मेरे सामने आना होगा और अपना सिर यहाँ से उठाए बिना मैं यहाँ से खाली हाथ नहीं जाऊँगा। नेता की बातें सुनकर उसके साथी कहते हैं कि हमारा नेता ठीक नहीं कर रहा है, क्योंकि वह जानता था कि रिदिक बहुत चालाक और खतरनाक है, इसलिए वह उससे लड़ना नहीं चाहता था। लेकिन उन्हें अपने नेता के लिए ये सब करना पड़ा। उन्होंने अंतरिक्ष स्टेशन के पास बड़े कैमरे भी लगाए, जिससे उन्हें रिडिक के बारे में पता चल जाएगा। लेकिन थोड़ी देर बाद उन्हें पता चला कि एक और अंतरिक्ष यान यहाँ आ रहा है। अब नेता नहीं चाहता था कि ज़्यादा लोग यहाँ आए, क्योंकि वह रिदिक को अकेले ही मारना चाहता था। वह अपना पुरस्कार स्वयं प्राप्त करना चाहता था। और यहाँ हमें पता चला कि नेता को किसी और ने नहीं बल्कि वाकू ने भेजा था, जो रिदिक के पीछे था। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। जहाज़ अंतरिक्ष स्टेशन के पास उतरता भी है और रुकता भी है। इस नेता का नाम जॉन था, उसके साथ एक लड़की भी थी जो उसकी साथी थी। जॉन नेता से कहता है कि मैं आपके काम पर नहीं आऊँगा, तुम्हें जो करना है करो, लेकिन हमें यहीं अपना काम करने दो। नेताजी इतनी आसानी से मानने वाले नहीं थे। वह एक स्वार्थी और लालची आदमी था। वह जॉन के अंतरिक्ष यान के नोट्स भी अपनी तिजोरी में रखता है ताकि कोई उसके साथ चालाकी न कर सके। और उसके बाद ही वह जॉन को यहाँ रहने की अनुमति देता है। नेता अपनी तिजोरी की चाबियाँ हमेशा अपने गले में रखते थे। उस रात कैमरा भी टूट गया था, जिसे नेता ने स्थापित किया। रिडिक और उसके भेड़ियों द्वारा क्षतिग्रस्त कर दिया गया था। नेता अपने साथियों के साथ कैमरा चेक करने जाता है, लेकिन जॉन उसे रोक रहा था। वह कहता है, देखने के लिए वहाँ मत जाओ, संभव है कि ये सब रिडिक का जाल हो, उसने वहाँ जाल बिछाया होगा। लेकिन नेता जॉन की बात नहीं मानते और चले जाते हैं। वहाँ जाते ही नेता का एक साथी फंस जाता है और मर जाता है, और दूसरा साथी भी। तभी नेता देखता है कि उसके तीसरे साथी को भी रिडिक खींचकर अंधेरे में ले जा रहा है। ये सब देखकर नेताजी बहुत चिंतित हुए। वहीं ये बात जॉन को भी पता है, लेकिन जैसे ही उन्होंने नेता से वादा किया था कि वो उनके काम पर नहीं आएँगे तो वो वैसा ही कर रहे थे। लेकिन अब नेता खुद जॉन के पास आते हैं और मदद मांगते हैं, लेकिन वह अपने साथी के साथ भी दुर्व्यवहार करता है। बदले में उसका साथी नेता को घूंसा मार देता है।
जॉन कहता है, ठीक है, मैं आपकी मदद करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आपको मुझे सिर्फ़ एक दिन के लिए रिडिक को देना होगा। तब तुम उसके साथ जो चाहो कर सकते हो। ये स्पष्ट था कि जॉन का रिडिक को पकड़ने का एक अलग उद्देश्य था। उसके बाद जॉन सबसे पहले रिडिक के भेड़िए पर गोली चलाता है और उस पर एक ट्रैकिंग डिवाइस लगाता है, क्योंकि वह जानता था कि भेड़िया रिडिक के पास जाएगा। अब वे उसका पीछा करते हुए रिडिक तक पहुँचे, जो एक गुफा में था। वहाँ उन्होंने देखा कि उसने नेता के आदमी का शव लटका दिया है। वह सिर्फ़ उनका ध्यान भटकाना चाहता था, और ये बात जॉन को भी समझ आ गई। ये लोग यहीं थे, तो वहीं रिडिक अंतरिक्ष स्टेशन पर पहुँच गए थे। अब वे जल्दी से वहाँ जाते हैं, लेकिन वहाँ भी उन्हें रिडिक नहीं मिलता है। वे समझ गए कि जिस तिजोरी में उन्होंने बिजली के तार रखे हैं, उसी ने चोरी की होगी। लेकिन नेताजी इस बात को मानने को तैयार नहीं थे। उनका कहना है कि हर वक्त चाबी मेरे गले में रहती थी, तो ऐसा कैसे हो सकता है। अब वह डरते डरते तिजोरी खोलकर देखता है, लेकिन साथ ही उन्हें यह भी लगा कि शायद रिदिक ने इसमें कोई बम छोड़ा है। लेकिन जब नेता ने तिजोरी खोली तो उसमें सभी पावर नोड्स थे, लेकिन इस बार उन्होंने इसे खुला छोड़ दिया है और उसके ऊपर रिडिक आता है और उन्हें चुरा लेता है और जमीन के नीचे छिपा देता है। जब जॉन को इस बात का पता चलता है तो वह बहुत गुस्सा हो जाता है। अब वह रेडियो से दूसरा जहाज बुलाने की बात कहता है, लेकिन मौसम खराब होने के कारण वह इस बारे में बात नहीं कर सका। लेकिन थोड़ी देर बाद रिडिक खुद उनके सामने आ जाता है, जिसने अपने हथियार फेंक दिए थे। वह उनके पास आता है और कहता है कि मुझे एक अंतरिक्ष जहाज दो और बिजली के नोट्स ले लो। यहाँ आपके पास थोड़ा ही समय है, क्योंकि बारिश होने वाली है। इतना कहकर रिदिक वहां से चला जाता है। जब रिडिक वहां से जा रहा था तो उसके पीछे बैठा नेता उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन तभी रिडिक का भेड़िया उस पर हमला कर देता है, जिससे वह नीचे गिर जाता है। नेता ने भी भेड़िए को दूर फेंक दिया। ये सब देखकर रिडिक अपने भेड़िए को बचाने आता है। जॉन का साथी आता है और रिडिक पर बेहोशी का इंजेक्शन लगाता है और नेता ने भेड़िए को भी मार डाला। वे रिदिक को अपना गुलाम बनाते हैं। इसके बाद जब उसे होश आता है तो वह खुद को अंतरिक्ष स्टेशन में फंसा हुआ पाता है, जहां जॉन उनके सामने बैठे थे और उनके बेटे के बारे में पूछ रहे थे। यहाँ हम जानते हैं कि जब रिडिक इस ग्रह पर फंसा था तो जो लोग उसे यहाँ लेकर आए थे उनमें जॉन का बेटा भी था। लेकिन रिडिक जॉन को कोई जवाब नहीं देते और कहते हैं कि यहाँ जो कुछ भी होने वाला है उससे तुम्हें डरना चाहिए। जॉन हार मान लेता है और रिदिक को नेता को सौंप देता है। नेता बड़ी तलवार से अपना सिर काटने को तैयार था। जैसे ही उसने रिदिक का सिर काटना शुरू किया, वहां बारिश होने लगी और जो प्राणी भूमि में छिपे हुए थे वे जल के कारण बाहर आ रहे थे। अंतरिक्ष स्टेशन में हर किसी को अजीब सी आवाजें सुनाई दे रही थीं। हर कोई डरा हुआ था। ये देखकर वहां मौजूद सभी जीव उन पर हमला कर देते हैं। प्राणियों ने अपने दो साथियों को मार डाला है। ये सब देखकर जॉन को समझ आ गया कि रिडिक उन्हें बचा सकता है, क्योंकि उसके पास वो नोट है जिनसे जहाज चलेगा। वह रिडिक को खोलने जा रहा था, लेकिन तभी लीडर वहां आ जाता है जो उसे रोक रहा था, लेकिन इसी बीच जॉन ने उसके पैर की चेन खोल दी। फिर रिडिक इसका उपयोग नेता को मारने के लिए करता है और जॉन से डील करता है कि मैं तुम्हें नोट्स दूंगा, लेकिन बदले में तुम्हें मुझे एक जहाज देना होगा। जॉन भी उसकी सारी बातें मान चुका था। अब वो दोनों बाइक लेकर उस जगह जाते हैं जहां रिदिक ने नोट छुपाए थे, लेकिन रास्ते में जॉन की बाइक खराब हो जाती है। अब वह रिडिक के साथ बैठता है। वे दोनों उस स्थान पर पहुंचे जहां बिजली के नोट थे। रिडिक उन्हें हटाते हुए कहता है, जॉन, मैंने तुम्हारे बेटे को नहीं मारा, लेकिन वह अपनी जान बचाने के लिए इतने सारे लोगों को मारना चाहता था। वह खुद मरा है, उसे किसी ने नहीं मारा। वह ये बातें कह ही रहा था कि अचानक नेता का साथी उस पर हमला कर देता है। रिडिक ने उस आदमी को मार डाला था, उस साथी ने उनकी बाइक को भी क्षतिग्रस्त कर दिया है।
उन्हें पैदल ही अंतरिक्ष स्टेशन तक जाना था। उसके बाद वहाँ कई जीव जंतु भी आ गए जो उन पर हमला कर देते हैं। उन प्राणियों ने रिदिक पर हमला कर उसे घायल कर दिया था। इसलिए जॉन उससे पावर नोट्स लेता है और अकेला चला जाता है। रिडिक अपने घावों पर पट्टी बांधने के बाद वहीं खड़ा था और अकेले ही उन प्राणियों से लड़ता है, लेकिन वहाँ एक बहुत बड़ा जीव रिडिक को मारने वाला था। लेकिन तभी वहाँ जहाज़ आ जाता है, जो वहाँ मौजूद जीवों पर हमला करना शुरू कर देता है। और ये हमला जॉन ने किया था। जॉन अपने वादे के मुताबिक जहाज़ लेकर आए थे। उसने रिडिक की जान बचाई थी और वह वह जहाज़ उसे दे देता है। रिडिक अब अपने ग्रह पर वापस आ गया था। सबसे पहले वह वाकू के उस आदमी को पकड़ता है जो उसे इस ग्रह पर लाया था। वह उसके सिर पर बंदूक रखता है और वाकू के बारे में पूछता है क्योंकि रिदिक अभी उसे मारना चाहता था, लेकिन वह उसे कुछ नहीं बताता। इसीलिए रिदिक ने उस आदमी की हत्या कर दी। बाद में, उस आदमी की पत्नी रिडिक को बताती है कि वाकू अब यहाँ का नया राजा है। अब रिडिक वाकू को ढूंढ लेगा और अगर वह उसे ढूंढ लेता है तो वह उसके साथ क्या करेगा। इसी सस्पेंस के साथ फ़िल्म की कहानी यहीं खत्म हो जाती है।